जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों जितने लोग bihar beltron का फॉर्म भरे हैं, यानी कि beltron data entry operator DO का फॉर्म जितने लोग भरे हैं, उन सभी के लिए सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों इस beltron का फॉर्म जो लोग भरे हैं, इसमें मैं आपको बता दूं कि दोस्तों टोटल 60 प्रश्न आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। वो अभी 60 प्रश्न आपके क्या होंगे, कंप्यूटर से होंगे और इसमें एक भी निगेटिव नहीं होगा। तो इस सेशन में हम लोग beltron के लिए Practice Set देखने वाले हैं rukmini का। इसमें आपको 15 Practice Set देखने को मिलेगा, जिसमें कि 10 सेट टेस्ट होंगे और 5 सेट जो होंगे प्रीवियस ईयर का जो एग्जाम हुआ है 2019 में, वह पेपर आपको देखने को मिलेंगे। तो इस सेशन में बने रहिएगा क्योंकि ये क्लास आपके एग्जाम के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो मेरे भाई इस सेशन में आप लोग शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नए क्लास का जो भी नोटिफिकेशन आए वो सबसे पहले आप तक पहुँचे मेरे भाई, और आपकी तैयारी बेहतर बन सके। ठीक है, तो जल्दी से सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहले प्रश्न को। तो देखिए दोस्तों पहला प्रश्न यही है कि रजिस्टर के आकार को डैश भी कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो इसका राइट आंसर हो जाता है वार्ड साइज कहा जाता है, यानी कि इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में किस शॉर्टकट का प्रयोग करके प्रकोष्ठ संकेत सेल पॉइंटर को वर्तमान स्थिति से एक प्रकोष्ठ सेल बाईं ओर ले जाया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, शिफ्ट प्लस टैब। ठीक है, इसका राइट आंसर भी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि बुद्धिमानी पूर्वक शतरंज खेलने वाली कंप्यूटर प्रणाली सिस्टम डैश पीढ़ी की होनी चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाता है, आपका ऑप्शन सी हो जाएगा पांचवी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि एम एस एक्सेल 2016 में एक्सेल सूत्र ईयर डाटा 13 14 15 को प्रकोष्ठ सेल में टाइप करने पर क्या परिणाम प्राप्त करता है? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर ए 19 13। ठीक है, 19 13, इस इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन लोकल होस्ट के लिए एक सही आईपी पता है? तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर डी हो जाता है, एक सौ सत्ताईस पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो वन है। ठीक है, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। डैश उपभोक्ता यूजर द्वारा हाल ही में देखी गई वेबसाइट की स्वर्णिमित सूची ऑटोमेटेड लिस्ट होती है। तो इसका राइट आंसर होता है हिस्ट्री। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि एक गीगाबाइट में डैश मेगाबाइट होता है, कितना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1024 होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न करें कि एम एस पावर पॉइंट 2016 में विषय वस्तु के स्थान परिवर्तन और रूप परिवर्तन को सरल बनाने के लिए डैश कमांड विभिन्न विषय वस्तु ऑब्जेक्ट्स को एक ही विषय वस्तु में एकत्र करता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ग्रुप। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न क्या कर रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विंडोज में चल रहे रन कर रहे अनुप्रयोग एप्लीकेशन नामक तीन अवस्थाओं हो सकते हैं। इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और नॉर्मल, यानी कि इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। विंडोज की डैश सुविधा अनजाने में कुंजी के बार बार दबाने से प्रभाव को जिसमें कुंजी अधिक समय के लिए भी दबी रह सकती है निष्क्रिय या कम करती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? फिल्टर कीज कीज। इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि जब आप विंडोज़ सेवन में एक फाइल को एक फोल्डर में कॉपी करते हैं जिसमें पहले से एक ही नाम वाली फाइल होती है तो निम्न में से कौन सा विकल्प प्रदर्शित नहीं होता है? इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। तो नए फोल्डर में कॉपी करें, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि डेली क्लास आपको मिलता रहे। और दोस्तों इस बुक में पंद्रह सेट है, तो हम कोशिश करेंगे कि आपको सात से आठ दिन में सेट को पूरा कराकर दूसरा बुक जो है एडिटोरिया का वो अभी आपको चालू कर दे। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, ठीक है, सभी लोग, और चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे। चलिए देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि एक कंप्यूटर प्रणाली जिसमें दो प्रचालन प्रणालियों प्रतिस्थापित होती है डैश व्यवस्था विन्यासित प्रणाली कहलाती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ड्यूल बूट। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न आपका कह रहा है कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच अनुवादक जो डिवाइस का उपयोग करता है उसे डैश के रूप में जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, डिवाइस ड्राइवर, ठीक है, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, कंप्यूटर यूजर और हार्डवेयर के बीच इंटरफेरेंस। इसका राइट आंसर डी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में वह विकल्प जिसके द्वारा आप प्रिंट किए जाने वाले क्षेत्र का चुनाव सेलेक्ट कर सकते हैं डैश मेनू के अंतर्गत होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेज लेआउट। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। सुपर कंप्यूटर की गति का मापन सामान्य डैश नामक इकाई में होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि निर्देश समुच्चय इंस्ट्रक्शन सेट के आधार पर माइक्रो प्रोसेसर को डैश और डैश में वर्गीकृत किया जाता है। तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, डाइस और राइस के रूप में प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में एक सेल में टू स्टार थ्री दर्ज करना प्रदर्शित करेगा, क्या प्रदर्शित करेगा? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, माइनस सिक्स प्रदर्शित करेगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। डैश एक उपादेयता है जो आपको अपने माउस या जॉयस्टिक का प्रयाग कर प्रयोग कर के पाठ्य टाइप करने की सुविधा प्रदान करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? On screen keyboard, on screen keyboard हो जाएगा इसका राइट आंसर डी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि डैश एक क्लाइंट सॉफ्टवेयर है जिसमें इंटरनेट से जानकारी तक पहुंचने के लिए विभिन्न ग्राफिकल क्षमताएं हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेब ब्राउजर, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के किसी उत्पाद का प्रयोग करते समय किसी विकल्प के संबंध में सहायता प्राप्त करने में असमर्थ है तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। तो इसका राइट आंसर डी हो जाता है, अंतर्निहित हेल्प मेनू पर जाना चाहिए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि अधिकांश ईमेल क्लाइंट समय समय पर आपके मेल बॉक्स की जांच करते हैं और डैश का उपयोग ईमेल डाउनलोड करने के लिए करते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? पॉप थ्री, इसका राइट आंसर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न क्या है? नेक्स्ट प्रश्न है कि यू आर एल का वह भाग जिसमें डेटा होता है जिसे सर्वर पर स्थानांतरित किया जाना है उसे डैश कहा जाता है। तो उसे क्या कहा जाता है? तो क्वेरी स्ट्रिंग कहा जाता है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। लोकल आईएसपी डैश के साथ संलग्न होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रीजनल आईएसपी, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि कंप्यूटर प्रणाली केवल डैश संख्या प्रणाली नंबर सिस्टम समझ सकती है। तो कौन सा समझ सकती है? तो द्विआधारी, ठीक है, यानी बाइनरी। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि डैश एक ऐसा अनुप्रयोग है जो पूरे स्क्रीन पर चलता है और जब आप माउस हिलाते हैं तो वह स्वतः ही लुप्त हो जाता है। इसका राइट आंसर आप बताएंगे तो स्क्रीन सेवर, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रोग्राम और डेटा जिस पर प्रोग्राम संचालित होता है दोनों कंप्यूटर मेमोरी में संग्रहित होते हैं तथा कंप्यूटर सिस्टम द्वारा संसाधित होने की प्रतीक्षा करते हैं। इस अवधारणा को डैश कहा जाता है। तो इस अवधारणा को संग्रहित प्रोग्राम कहा जाता है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एक पत्ते को टाइप करते समय डैश के प्रयोग को सदा प्राथमिकता देनी चाहिए। तो किसका प्राथमिकता देनी चाहिए? तो सॉफ्ट रिटर्न, इसका राइट आंसर डी हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न करेंगे, जब आप किसी डिवाइस को अपने कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट करते हैं तो वे स्वचालित रूप से पहचाने जाते हैं और उपयोग करने के लिए तैयार हो जाते हैं। इस प्रकार के उपकरण को डैश कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है इस प्रकार के उपकरण को? तो प्लग और प्ले उपकरण कहा जाता है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि कंप्यूटर सिस्टम लंबे समय तक लगातार उपयोग के बाद थकता नहीं है। कंप्यूटर के इस विशेषता को डैश के रूप में जाना जाता है। तो इसको क्या हो जाएगा? लगन। इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं।
देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि डैश विकल्प के द्वारा आप प्रिंट किए गए प्रत्येक पेज पर लेवल या हेडर वाले पेज की तरह पंक्ति और स्तंभ दोहरा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे, तो प्रिंट टाइल्स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में नोट इक्वल टू को प्रदर्शित करने में प्रयुक्त होने वाला चिन्ह क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रेटर देन लेस देन, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि विंडोज में डैश की उपयोगिता वर्तमान स्क्रीन में चयनित क्षेत्र के आकार को बढ़ाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीफायर, इसका राइट आंसर सी हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में एक स्तंभ का अधिकतम लेवल क्या होता है? तो इसका राइट आंसर एक्स एफ डी होता है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डैश कुंजी संयोजन प्रवेशन संकेतक के पीछे बाईं ओर के शब्द को हटा देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल बैक स्पेस, यानी कि इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न करें कि क्लिक लॉक विकल्प द्वारा आप माउस बटन को दबाकर रखे बिना हाईलाइट या ड्रैग कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे क्लिक लॉक, क्लिक लॉक, इसका राइट आंसर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में यदि आप प्रकोष्ठ में किसी संख्या को एक पाठ्य टेक्स्ट के रूप में प्रविष्ट करना चाहते हैं तो आपको इस संख्या से पहले एक उपसर्ग के रूप में डैश लगाना होगा। क्या लगाना होगा? तो एपोस्ट्रोफी, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 आपको हमेशा एफ एट कुंजी दबाकर टेक्स्ट के एक ब्लॉक का चयन करने की अनुमति देता है। चयन के इस मोड को डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो विस्तारित चयन मोड कहा जाता है। इसका राइट आंसर डी हो जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। डैश संचालन के मूल सेट का प्रतिनिधित्व करते हैं जो एक प्रोसेसर पूरा कर सकता है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा निर्देश समुच्चय, इसका राइट आंसर सी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि डैश एक प्राथमिक इंटरफेयर है जिसका उपयोग एप्लीकेशन और प्रशासनिक या कॉन्फ़िगरेशन उपयोगिताओं को लॉन्च करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रारंभ मेनू, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। इंटरनेट पर एक होस्ट से दूसरे होस्ट को फाइल स्थानांतरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा एफ टी पी, इसका राइट आंसर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। एम एस एक्सेल 2016 में किसी सेल में formula equal to sixty by two थ्री का परिणाम क्या होगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दो होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि Ms Word 2016 डॉक्यूमेंट में क्लिपबोर्ड कंटेंट को पेस्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल भी, ठीक है, इसका राइट आंसर ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। इंटरनेट में प्रत्येक कंप्यूटर की पहचान करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आईपी एड्रेस, इसका राइट आंसर ए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न कर रहा है कि एम एस एक्सेल 2016 के निम्नलिखित में से किस पिक्चर का उपयोग उसी रो या कॉलम में बगल के रो के कंटेंट को तुरंत कॉपी और पेस्ट करने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है आपका option number B field handle. चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि Ms Word 2016 में टेक्स्ट की लाइन के ऊपर छोटे अक्षर अंकित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा सुपर स्क्रिप्ट का, इसका राइट आंसर डी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। Ms Word 2016 में पैराग्राफ को सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पैराग्राफ पर ट्रिपल क्लिक करके, इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। Ms Word 2007 में डॉक्यूमेंट को खोलने और बंद करने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर बी होगा, एक नई फाइल खोलने के लिए विंडोज बटन में न्यू पर क्लिक करेंगे, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि एम एस एक्सेल 2016 की वर्कशीट में निम्नलिखित में से कौन एक कॉलम और एक रो के इंटरसेक्शन को संदर्भित करता है? तो इसका राइट आंसर भी होगा सेल। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ईमेल सेवा प्रदान नहीं है? इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा कूल मेल, इसका राइट आंसर भी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। Ms Word 2016 में पहले से मौजूद डॉक फाइल को खोलने के लिए निम्नलिखित में से कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है? आप सभी बताएंगे। तो इसका right answer control plus O का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। क्रोम ब्राउजर में डाउनलोड विंडो खोलने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर कंट्रोल जे हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया था? तो इसका राइट आंसर ए होगा टिम बर्नर्स-ली, इसका राइट आंसर ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। Ms Word 2016 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। इसका राइट आंसर सी होगा, एक टेबल में स्तंभों की संख्या पंक्तियों की संख्या से अधिक नहीं हो सकती है। ये बात क्या है आपका असत्य है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किससे बाइनरी फाइल कमेंट के नाम से जाना जाता है और उसे Ms Word के पुराने संस्करणों जैसे कि Ms Word 97 से 2003 तक में उपयोग किया गया है? तो इसका राइट आंसर आप बताएंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी हो जाएगा डॉट डॉक, ठीक है, इसका राइट आंसर सी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि एम एस एक्सेल 2016 वर्कशीट में जब आप ए वन सेल को सेलेक्ट करते हैं, शिफ्ट कुंजी दबाते हैं और फिर सी फाइव सेल पर क्लिक करते हैं तो कुल कितने सेल सेलेक्ट होंगे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका 15, ठीक है, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा 15। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित एम एस एक्सेल 2016 फार्मूला का परिणाम क्या होगा? तो इसका राइट आंसर आप सभी बताएंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 0.5। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर एक ईमेल आईडी हमेशा अद्वितीय होती है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि एम एस एक्सेल 2016 वर्कशीट की सेल में संख्याओं का डिफ़ॉल्ट क्षैतिज संरेखण क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी राइट होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है? इसमें से कौन सा कथन जो है आपका सत्य है? तो दोस्तों इसमें से एम एस वर्ड में एक पैराग्राफ में 24 पॉइंट से अधिक का अंतराल नहीं हो सकता है, यानी कि इसका राइट आंसर बी हो जाएगा जो कि सत्य है, ठीक है, वन जो क्या है गलत है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो दोस्तों क्लास आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल पर नया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि प्रतिदिन का क्लास आपका ना छूटे। मैं आपको प्रतिदिन इसमें पंद्रह Practice Set है तो प्रतिदिन एक सेट कराऊंगा, अगर आप लोगों ने सपोर्ट किया, ठीक है, तो मैं एक दिन में दो Practice Set कराऊंगा। जो एक नया बुक और आया है मार्केट में वो भी मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। तो बस आप लोग का प्यार और सपोर्ट चाहिए तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलेंगे नए क्लास में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।